आई पील के दसवे संस्क्रंड के लिए खिलाडियों की निलामी में इंग्लेंड के तेज गेनबाज टाइमल मिल्स 12 करोड की रकम में बिके, किसी को भी मिल्स के इतनी ज्यादा रकम में बिगने की उम्मीद नहीं थी, मगर रोयल चैलेंजर्स बैंगलोरू के टीम ने मिल्स पर बड़ा दाउन लगाया है, जानिये वो पाच बड़े रीजन जिसके वज़ह से मिल्स इतने महंगे भी के, पूरे सीजन के लिए उपलत, जहां एक तरफ इंगलेंड के दूसरे खिलाडी IPL के सभी मैच नहीं खेल वहीं मिल्स पूरा IPL खेल सकते हैं, चूकि मिल्स सिर्फ T20 क्रिकट ही खेलते हैं, इस वज़ह से उन्हें देश के लिए किसी और दोरे के लिए टोनामेंट बीच में नहीं छोड़ना होगा, मिचेल स्टार्क ने छोड़ा साथ, RCB के लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि मिचेल स्टार्क ने उसका साथ निलामी से ठीक पहले छोड़ दिया, ऐसे में स्टार्क के साथी की तलाश कर रही बैंगलूरू की टीम को, स्टार्क का ही विकल पे तलाशना पड़ गया, मिल्स बतोर T20 स्पेशलिस्ट खिलारी अच्छा विकल बन सकते हैं, बाय हाथ की ध घ्यान अपनी और खीच सकते हैं, गजब के आंकडे, टाइमल मिल्स के आंकडे कमाल की हैं, T20 के विशशग्य माने जाने वाले मिल्स का स्ट्राइक रेट 17.7 का है, यानि कि वो 18 गेंदों में एक विकेट लिते हैं, इसके अलावा वो रन देने के मामले में भी काफी अंतिम ओवरों में उनका एकनॉमी रेट सिर्फ 7.28 का है, जेब में पैसे, स्टार्क का साथ छूट जाने से बेंगलूरू के पर्स में 5 करोड रुपे अतिरिक आ गए, जिसकी वज़ा से वो खुलकर पैसा लगा पाए, जोर्डन को रिलीज करने के बाद बेंगलूरू के पाए खर्डन के बाद घर्क का साथ पाई झाद